मेरे नौजवान साथियों, आज खास करके मैं बोलना चाहता हूं बिहार वासियों को कि आज बिहार के अंदर जिस तरीके से चुनाव चल रहा है, लोक लुभावन वायदे किए जा रहे हैं, जहां देखिए वहां बिहारियों को लुभाने की कोशिश की जा रही है। लेकिन बिहार के लोगों को मैं ये बताना चाहता हूं कि वोट डालने से पहले जब आप वोट डालने जाना तो उस समय लॉकडाउन में जो तुम्हारी पीठ पे लाठियां पड़ी है, जो तुम बंद कमरे में भूखों मर रहे थे, जो तुम बंद कमरों में प्यास से तड़प रहे थे, जो तुम दो दो हजार किलोमीटर पैदल चल रहे थे, तो ये बिहार के अंदर जो पलटू राम है, ये जो पलटू राम है, यह क्या कह रहा था जानते हो? याद कर लेना, उस समय यह कह रहा था कि हम बिहारियों को बिहार के अंदर घुसने नहीं देंगे। लेकिन आज जब चुनाव आया है तो ये लोगों को बेवकूफ़ बना रहा है, लोक लुभावन जो है भाषण दे रहा है और कह रहा है मेरे प्यारे बिहारियों। और जानते हो क्या कह रहे हैं आपके जो है गृह मंत्री अमित शाह? ये वही अमित शाह हैं जब लॉकडाउन में बिहारी जब सड़कों पे पीटे जा रहे थे, दो दो हजार किलोमीटर पैदल चल रहे थे, उनकी ट्रेन बंद कर दी गई थी, तो यही अय्याशी करने वाले पूंजीपतियों को एयरलिफ्ट कराया जा रहा था। उसके बाद ये जो है अमित शाह का कहीं अता पता नहीं था। और यही अमित शाह क्या कह रहे हैं आज कि अगर बिहार में भाजपा की सरकार बनती है तो हम विकास की गंगा बहा देंगे। अरे बिहारियों, तुमसे सटा हुआ तुम्हारा यूपी है, यहाँ आके देख लेना कि आज जो विकास की गंगा है ना, वो खतरे के निशान से ऊपर चल रही है। जहाँ देखो वहाँ रेप, जहाँ देखो वहाँ हत्या, जहाँ देखो वहाँ छिनैती, जहाँ देखो वहाँ डकैती, यानी विकास की जो गंगा है वो खतरे के निशान से ऊपर चल रही है। और आज उत्तर प्रदेश अगर देखा जाए तो ये रेपिस्ट लैंड बन चुका है पूरी तरीके से, क्योंकि इनके सांसद, इनके विधायक, इनके जो है पदाधिकारी और इनके संगठन के लोग आज हत्या, डकैती, लूट, बलात्कार, गोली चलाना यानी सारा कुछ कर रहे हैं। और यही आने वाले समय में ये बिहार के अंदर करने की कोशिश करेंगे। और आपको ये जो बता रहे हैं, और पलटू राम, पलटू राम जो है बिहार की दुर्दशा किस तरीके से किया है यह आपको पता होगा। आप लोगों ने देखा होगा कि यही जब पूरे राज्यों के लोग अपने अपने मजदूरों को जब अपने प्रदेशों में बुलाने का काम कर रहे थे तो ये पलटू राम किसमें मस्त था जानते हो? पलटू राम कहाँ था उस समय? ये पलटू राम नारी निकेतन की लड़कियों के साथ क्या कर रहा था ये किसी से छुपा हुआ नहीं है। ये वही पलटू राम है जो कि बिहार के लोगों से सीधे बोल दिया कि मजदूरों को लाने के लिए हमारे पास बसें नहीं हैं। वही पलटू राम पंद्रह साल के अंदर पूरे बिहार की ऐसी की तैसी जो कर रखा है, आज चाहे वो शिक्षा मित्र हों, चाहे संविदा कर्मी हो, चाहे मजदूर हो, आज पूरा बिहार तहस नहस हो चुका है। और इसी बिहार में एक वीडियो वायरल हो रहा है, मैं देख रहा हूं, वहां उसमें एक गाना बना था कि बिहार में काबा, बिहार में काबा। तो हम बताना चाहते हैं कि जो बिहार में है ना, वो कहीं नहीं है। बिहार के अंदर ताकत है, बिहारियों के अंदर, बिहारियों के पसीने में जो है ना, वो भारत की अर्थव्यवस्था को सुदृढ़ करने की ताकत है। ये वही बिहार है कि आज पूरे देश के अंदर अगर कहीं भी अगर बाजुओं की ताकत से अगर धन पैदा होता है तो उसमें एक एक बिहारी मजदूरों का योगदान है। वो चाहे उत्तर प्रदेश हो, चाहे दिल्ली हो, चाहे नोएडा हो, चाहे हरियाणा हो, चाहे पंजाब हो, चाहे मध्य प्रदेश हो, चाहे महाराष्ट्र हो, यानी कहीं भी आपको हर दस किलोमीटर में एक बिहार का जाबाज और शेर मिलेगा जो अपने पसीने से इस धरती को सींच करके अर्थव्यवस्था को पैदा करने का काम करता है, वह है बिहार में।